हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका मेरे चैनल रविगिरी बाबा का सच में आपका बहुत स्वागत है। और मुझे खुशी होती है कि जब आप मेरे वीडियोस देखते हैं, दवाइयाँ बनाते हैं, नुस्खे आजमाते हैं और ठीक होते हैं तो मुझे बहुत खुशी होती है। तो दोस्तों, आपको भी मैं खुशियाँ देने का प्रयास करता रहता हूँ। आज मैं आपके लिए ऐसा वीडियो लेके आया हूँ, कुछ देवीय संकेत जो हमें ईश्वर की तरफ से कुछ संकेत मिलते हैं, उन संकेतों को लेके आया हूँ मैं आपके सामने। और मैं आज आपको ये बताऊंगा कि आपका भाग्य उदय होना शुरू होता है, उससे पहले आपको कुछ संकेत मिलते हैं, तो आप ये सोच लेना कि हमारा भाग्य अब जल्द ही उदय होगा। पहला संकेत आपको बता रहा हूं कि जब आपकी नींद 3 बजे से 5 बजे के बीच में अचानक से खुल जाए और उठते ही बहुत खुशी छलके चेहरे के ऊपर और मन के अंदर भी बहुत ज़्यादा खुशी महसूस हो और उठने में आलस नहीं हो, तो ये सोच लेना कि हमारे अच्छे दिन जल्द ही आ रहे हैं। ये पहली निशानी होती है, सुबह जल्दी उठना और अपने आप उठ जाना। ये नहीं है कि हमें कोई उठाता है, उठाता नहीं है, अपने आप उठ जाना, ये खुशी का संकेत और धन आगमन का पहला संकेत है। दूसरा शकुन ये है कि आप घर से जैसे ही कहीं काम के लिए बाहर जाते हैं, किसी भी काम के लिए जाते हैं, और आपको रास्ते चलते हुए कहीं भी कोई गाय अपने बच्चे को दूध पिलाती हुई मिल जाती है, बच्चा दूध पी रहा है, बछड़ा दूध पी रहा है गाय का, तो ये मानिए कि आपका भाग्योदय अब जल्द ही शुरू होने वाला है। और आप जो भी काम करोगे या जिसके पास पैसा मांगते हो या जिसके पास से कोई बिजनेस का कोई आप संबंध बनाना चाहते हो, तो वो बहुत जल्दी बन जाएगा आपका, बहुत आसानी से बन जाएगा। पैसा भी आपका रुका हुआ आना शुरू हो जाएगा। जिस काम के लिए जा रहे हो वो काम आपका बन जाएगा। ये दूसरा संकेत होता है कि गाय दूध पिलाती हुई हमें घर से बाहर निकलते वक्त मिल जाए, तो ये दूसरा संकेत होता है। तीसरा संकेत होता है कि घर के अंदर बिल्ली जो होती है वो चाहे पालतू हो चाहे नहीं हो, हमारे घर में आके जब बच्चों को जन्म दे तो ये मानिए कि बहुत बड़ा शकुन हुआ है हमारे घर में और अब अब हमारा भाग्योदय होने से कोई नहीं रोक सकतेगा, सकेगा। अन्नाब शनाब आपके घर में लक्ष्मी आएगी, अन्नाब शनाब आपके घर में खुशियाँ आएगी, हमेशा नए नए आपको समाचार मिलने लगेंगे खुशियों भरे, और आपका बिजनेस जो रुका हुआ था वो भी आपका चल पड़ेगा। नंबर चार पे आता है कि आपके सब सुबह जब जल्दी उठते हैं तो हमारे से पहले ही कुछ पक्षी ऐसे ऐसे होते हैं जो हमसे पहले उठ जाते हैं। यानी पक्षी का नियम होता है कि वो पाँच बजे यानी सूर्योदय से एक घंटा पहले वो चहकना शुरू कर देता है। तो हमारे घर में आकर के कुछ पक्षी हमारे आंगन में उछल कूद करें और चहचहाट करें, उनका कलरव हमारे घर में सुनाई दे, तो ये समझो कि हमारे घर में अब लक्ष्मी का आगमन हो रहा है, लक्ष्मी हमारे घर में आने वाली है और तैयार रहे लक्ष्मी का स्वागत करने के लिए आपको तैयार रहना है। और ये मानिए कि आपके पास में पैसे का भरपूर भंडार हो जाएगा। पांचवा शकुन जो बता रहा हूं आपको, वो पांचवा शकुन जब आप नहा धो के मंदिर में जाते हैं या हमारे घर में भी मंदिर होता है, उस मंदिर के पास जाते हैं और जब हम पूजा करते हैं तो मंदिर में से उस मूर्ति के पास से कोई भी चीज़ है वो आके हमारी थाली के अंदर गिर जाए, अपने आप, धक्के से नहीं गिरानी है, अपने आप कुदरती गिर जाए। जैसे हमने कोई फूल चढ़ा रखा है, आज का नहीं कल का परसों का हमने फूल चढ़ा रखा है और वो फूल उड़कर हमारी थाली के अंदर आ जाए, या ऐसी कोई दूसरी चीज़ जो शुभ चीज़ है, जैसे चावल होते हैं तो चावल आ जाए, या कुमकुम वगैरह है तो वो भी उतर कर थाली के अंदर आ जाए। तो ऐसा कोई भी चीज़, मंदिर की कोई भी शुभ शुभ चीज़ जो है वो हमारी थाली में आके गिर जाए तो ये मान लेना कि आपका घर खुशियों से भरेगा और धन दौलत से भरेगा, आपके घर में भरपूर लक्ष्मी आएगी और जितने भी आपके काम रुके हुए थे सारे के सारे काम आपके बनने शुरू हो जाएंगे। ये पांच लक्षण घर में लक्ष्मी आने के होते हैं, खुशियां आने के होते हैं, सुख संपत्ति आने के होते हैं। तो दोस्तों, इन 5 लक्षणों में से कोई भी लक्षण आपको दिखाई दे तो आप तैयार रहना कि लक्ष्मी आपके घर आ रही है। और अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर देना और जाते जाते सब्सक्राइब तो ज़रूर कर देना। मुझे पता है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।